हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अमन और स्वागत है आप सबका हमारे इस चैनल Doinminutes में। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो।
आज के इस वीडियो में हम आपको cycle की disc brake को टाइट करना बताएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं disc brake को टाइट करने से पहले आप चेक कर ले कि आपके एक्सल में कोई धागा या भी किसी भी तरीके का कोई रस्सी तो नहीं फंस गया है, क्योंकि साइकिलिंग करते टाइम कुछ भी बाल या फिर कुछ भी फंस जाना बहुत ही कॉमन होता है। तो आप अपने एक्सल को साफ़ कर लें। उसके बाद हम आपको ब्रेक दिखा देते हैं। ये रहा ब्रेक का जो लीवर है वो बहुत ही ज़्यादा ढीला यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। ये लगभग लगभग हमारे हैंडल बार तक आ जाता है पूरा। तो इसे हमें आज टाइट करना है। तो आज हम इसके अलाइनमेंट के साथ छेड़छाड़ नहीं करेंगे, क्योंकि जो हम, हमारा नॉर्मल सा ब्रेक घिस कर थोड़ा सा ढीला हो जाता है उसे हम आज आपको टाइट कर कर दिखाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको वायर को पूरा खोल कर लूज़ कर लेना है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले वायर वाले नट को ही थोड़ा सा लूज़ कर लेना है और किसी और नट के साथ आपको छेड़छाड़ यहाँ पर नहीं कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा गैप दिख रहा होगा, थोड़ा सा एक लाइट आता हुआ दिख रहा होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है हमारा जो ब्रेक पैड है वो डिस्क रोटर के ऊपर जैसे ही लगता है वो गैप ख़त्म हो जाता है। तो यही गैप को हमको बहुत ही ज़्यादा मिनिमम करना है। जितना हम इस गैप को कम रखेंगे उतना ज़्यादा ब्रेक का परफॉर्मेंस हमारा अच्छा रहेगा। तो यहाँ इस गैप को मेंटेन करने के लिए आपको इसे थोड़ा थोड़ा सा आगे करना है और उसके बाद आपको गैप को मेंटेन हमेशा रखना है और उसके बाद आपको वायर को टाइट कर देना है। तो यहाँ पे वायर टाइट करते समय आपको थोड़ा सा हो सके तो लूज़ ही रखना है, क्योंकि बाद में थोड़ा सा आप इसे टाइट करने के लिए बैरल एडजस्टर स्क्रू का यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा गैप है, तो हम यहाँ पर बैरल एडजस्टर स्क्रू को थोड़ा सा ढीला करेंगे, यानी कि हम इसे एंटी क्लॉक वाइज डायरेक्शन में थोड़ा सा घुमाएंगे और उसके बाद गैप को मेनटेन करेंगे। तो यहाँ पर आपको गैप को ज़्यादा नहीं रखना है और ना ही कम रखना है, बिल्कुल आपको इसे इस तरीके से रखना है कि जो आपका डिस्क रोटर है वो पैड पर घिसे ना। और दूसरे साइड में कैलिपर के साइड में आपको यहाँ पर एक हेक्सागोनल सॉकेट बोल्ट मिलता है। इस बोल्ट से भी आपका जो ब्रेक पैड है वो मूव करता है आगे और पीछे। तो यहाँ पर आप जब इसे क्लॉक वाइज डायरेक्शन में करेंगे तो ये पैड आगे जाएगा, एंटी क्लॉक वाइज में करेंगे तो ये पीछे की तरफ आने लगेगा। तो इस तरीके से आपको अपने डिस्क रोटर को रेफरेंस लाइन मानते हुए दोनों पैड के बीच में आपको इसे सेट कर लेना है। उसके बाद आप इसे घुमा घुमा कर व्हील को चेक कर लें कि आपका व्हील ज़्यादा हेवी तो नहीं हो गया है। तो जब तक आप इसके अलाइनमेंट के साथ छेड़छाड़ नहीं करेंगे आपका ब्रेक बहुत ही ज़्यादा अच्छा काम करेगा। अलाइनमेंट छेड़छाड़ कर देंगे तब आपका इसको थोड़ा अच्छी तरीके से, बहुत अच्छी तरीके से आपको इसे बाद में अलाइन करना पड़ेगा। तो यहाँ पर जो हमारा ब्रेक था वो अब पूरी तरीके से टाइट हो चुका है। यहाँ पर हम आपको कैलिपर दिखा देते हैं कि कैलिपर की जो मूवमेंट है अब हमारी थोड़ी सी कम हो रही है। पहले जो था पूरा वायर, वो पूरा वायर ही मूव हो जा रहा था। तो यहाँ पर हमारा पूरा ब्रेक है जो अब पूरा टाइट हो चुका है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी ज़रूर हमें कमेंट कर कर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं या फिर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। अगर आपके पास cycle से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट का लिंक मिलेगा, आप चाहे तो अपने प्रॉब्लम को मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं हम लोग अपनी नेक्स्ट वीडियो में।